पिछले 17 दिनों से चल रहा मध्य प्रदेश का सियासी नाटक अब खत्म हो गया है। फ्लोर टेस्ट से पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने आज 12 बजे प्रेस वार्ता की। इसके बाद उन्होंने राज्यपाल को इस्तीफा दे दिया। इससे पूर्व कमलनाथ ने भारतीय जनता पार्टी पर कांग्रेस सरकार को अस्थिर करने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि बीजेपी याद रखे कि कल और परसों भी आएगा, सारी सच्चाई खुलकर सामने आ जाएगी। कमलनाथ ने कहा कि बीजेपी ने 22 विधायकों को बंधक बनाया हुआ है, करोड़ों रुपए खर्च कर खेल खेला जा रहा है। एक महाराज और उनके 22 साथियों के साथ मिलकर साजिश रची, इसकी सच्चाई जल्द सामने आएगी। जनता इन्हें कभी माफ नहीं करेगी। cm kamalnath ने कहा कि हमने 3 बार विधानसभा में बहुमत साबित किया है। बीजेपी ने जनता के साथ विश्वासघात किया है। लोकतांत्रिक मूल्यों की हत्या की जा रही है। कमलनाथ ने कहा कि बीजेपी ने मेरे कार्यकाल के दौरान हमारे कार्यों के खिलाफ साजिश की। पहले दिन से ही ये लोग हमारी सरकार गिराना चाहते थे। इस्तीफे के ऐलान से पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने अपनी सरकार की उपलब्धियों को गिनवाया। उन्होंने कहा कि हमने आम लोगों के लिए काम किया है। भाजपा को मेरा ये काम रास नहीं आया। हमारी सरकार पर किसी तरह का आरोप नहीं लगा। बीजेपी ने किसानों के साथ धोखा किया है। बता दें कि कांग्रेस के 22 विधायकों ने इस्तीफा दे दिया था, जिसमें से 6 विधायकों का इस्तीफा स्पीकर ने स्वीकार कर लिया था और 16 विधायकों का इस्तीफा स्वीकार नहीं किया गया था। बीजेपी ने सरकार से सदन में बहुमत साबित करने की मांग की थी, लेकिन मांग को दरकिनार करते हुए स्पीकर ने 26 मार्च तक सदन को स्थगित कर दिया था। इसके बाद बीजेपी की ओर से सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की गई थी और तुरंत फ्लोर टेस्ट की मांग की गई थी। सुप्रीम कोर्ट ने गुरुवार को स्पीकर को फटकार लगाई थी और 16 बागी विधायकों के इस्तीफे को ना स्वीकार करने का कारण पूछा था। शुक्रवार शाम 5 बजे तक फ्लोर टेस्ट कराने का आदेश भी दिया था। इसके बाद स्पीकर ने सभी 16 विधायकों का इस्तीफा स्वीकार कर लिया। विधायकों का इस्तीफा स्वीकार होने के बाद कमलनाथ सरकार अल्पमत में आ गई। अब कमलनाथ सरकार के पास सिर्फ 99 विधायक बचे हैं, जबकि बहुमत के लिए 104 का आंकड़ा चाहिए। फ्लोर टेस्ट से पहले कमलनाथ ने इस्तीफे का ऐलान कर दिया। अब आगे भाजपा सरकार बनाती है या कांग्रेस, या फिर यहां राष्ट्रपति शासन लगेगा, ये समय ही बताएगा। खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, देखते रहिए Janpravad। नमस्कार।